Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं पाँच स्टॉक के ऊपर। इन सभी स्टॉक्स में जो है या तो ब्रेकआउट हो चुका है या फिर ब्रेकआउट होने वाला है। अभी रिसेंटली हम लोगों ने प्रीवियस टू ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक्स को डिस्कशन किया है और डेफिनेटली आपको वहाँ पे फ़ायदा मिला होगा अगर आपने दोनों ही वीडियोस को देखा होगा। अगर आपने वीडियोस को नहीं देखा है तो जाके ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा जो कैसे हम लोग स्टॉक को एनालाइज करते हैं। साथ ही साथ काफ़ी आपको टेक्निकल एनालिसिस को सीखने में भी मदद मिलेगी। तो आप लोग जो है वीडियो को जाके आराम से देख सकते हैं, एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा या फिर आई बटन पे भी लिंक मिल जाएगा। तो चलिए अब एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक है फिनोटेक्स केमिकल। इस स्टॉक में क्लियरली अगर देखेंगे तो स्टॉक काफ़ी अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा है और सबसे इंपॉर्टेंट अगर देखेंगे तो स्टॉक लगातार अप ट्रेंड में है। स्टॉक जो है यहाँ पे मंथली बेसिस पे ब्रेकआउट दिया था in the month of February, 400 के लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया। अगर यहाँ पे मार्च के मंथ में देखेंगे तो स्टॉक एक इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन करता हुआ आ रहा है। नेक्स्ट टू ट्रेडिंग सेशन अभी मार्च के मंथ में अभी और रिमेनिंग है। अब अगर डेली चार्ट पे देखेंगे तो डेली चार्ट पे स्टॉक में जो है हम लोगों को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है। स्टॉक में एक वर्टिकल मूव हुआ और हम लोग लगातार, अगर आप वीडियोस को देखते होंगे तो मैं हमेशा बोलता हूं अगर कभी भी किसी भी स्टॉक में वर्टिकल मूव हो चुका है तो फिर वहां पे वेट कीजिए रिट्रेसमेंट का। यहाँ पे भी अगर देखेंगे रिट्रेसमेंट हुआ, रिट्रेसमेंट के बाद फर्स्ट टाइम बाउंस हुआ, वापस से यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आया, उसके बाद स्टॉक ने यहाँ पे आपको ब्रेकआउट दे दिया। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो प्रीवियस लो डिफेंड हुआ है, यहाँ पे एक हायर लो का फॉर्मेशन हुआ है और स्विंग हाई यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका है। ब्रेकआउट होने के बाद जो और इंटरेस्टिंग बात है यहाँ पे देखिए, ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे लगातार आपको मल्टीपल इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। आज भी एक इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है और अगर इस दोनों कैंडल को देखेंगे तो ये जो है आपको previous to previous trading session के कैंडल के अंदर ही बन रहा है, यानी कि मल्टीपल इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। स्टॉक जो है अभी सपोर्ट ले रहा है 375 के लेवल पे स्टॉक सपोर्ट लेता हुआ दिख रहा है। तो स्टॉक में हम लोगों को मोमेंटम कब देखने को मिलेगा, जब स्टॉक यहाँ पे 388 के लेवल के ऊपर तेजी करना स्टार्ट करेगा। ऊपर के लेवल से अगर देखेंगे तो जो रेसिस्टेंस था, वो रेसिस्टेंस आपको ब्रेकआउट हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे जो एक रेसिस्टेंस था ये ट्रेंड लाइन का रेसिस्टेंस था, ये भी टेकन आउट हो चुका है। प्रीवियस स्विंग हाई का रेसिस्टेंस था वो भी टेकन आउट हो चुका है। आवरली टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग इस स्टॉक को एनालाइज करते हैं तो यहाँ पे क्लियरली आपको देखने को मिलेगा जो स्टॉक अगर 388 के लेवल के ऊपर निकलता है, यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे 388 के लेवल के ऊपर निकलता है तो फिर इस स्टॉक में जो है एक शानदार तेजी हम लोगों को 425, 450 की तरफ देखने को मिल सकता है। नीचे की साइड में अगर हम लोग एसएल की बात करेंगे तो 370 के नीचे जो है हम लोग अपने एसएल को प्लेस करके रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली अगर देखेंगे तो इस जोन को ब्रेकआउट करने में काफ़ी आपको फोर्स लगा है। यहाँ पे जो है काफ़ी सारा टाइम लगा, साथ ही साथ काफ़ी एक फोर्स लगा इस लेवल को ब्रेकआउट करने में। अगर वापस से ये लेवल आपको इस लेवल को स्टॉक ले आता है तो यहाँ पे सेलर जो है डोमिनेट करना स्टार्ट कर जाएंगे और फिर बायर के पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी रहेगा नहीं। इसी वजह से जो है इस स्टॉक को जो है 370 के नीचे एसएल प्लेस करके रख सकते हैं। 388 के लेवल के ऊपर स्टॉक में एक शानदार तेजी 425 के लेवल की तरफ देखने को मिल सकता है। यानी कि स्टॉक में अगर बात करेंगे 10 टू 15% का एक शॉर्ट टर्म मूव देखने को मिल सकता है और अगर यहाँ पे बड़े टारगेट के लिए जाएंगे तो फिर इस स्टॉक में जो है 420 के बाद आपको जो है 450, 460 का भी लेवल देखने को मिल सकता है और उसके ऊपर जो है फ्रेश ऑल टाइम हाई भी देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है नौकरी इन्फोएज। स्टॉक बहुत ही अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक को काफी ध्यान से आपको समझना है। सबसे पहले यहाँ पे अगर देखेंगे तो स्टॉक में एक गिरावट हुआ। गिरावट होने के बाद स्टॉक ने एक बेस बनाया, बिल्कुल जैसा अगर कोफोर्ज के चार्ट को देखेंगे तो सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। जो, आ, साथ ही साथ कैम्स में भी बिल्कुल सिमिलर पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। तो जाके इस वीडियो को देखने के बाद जो है कैम्स और कोफोर्ज के चार्ट को जरूर देखिएगा। यहाँ पे क्या हुआ, स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद अगर देखेंगे दिसंबर मंथ में स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया सेकेंड वीक में, उसके बाद लगातार जो है स्टॉक यहीं पे ट्रेड कर रहा है। अब वापस से इस स्टॉक में मोमेंटम होना स्टार्ट हुआ है। अगर स्टॉक यहाँ पे इस हाई के ऊपर निकलना स्टार्ट कर देता है, 5545 के लेवल के ऊपर अगर स्टॉक यहाँ पे निकलना स्टार्ट कर देता है तो फिर इस स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। डेली चार्ट पे भी अगर देखेंगे तो डेली चार्ट पे क्लियरली जो है नीचे के लेवल से हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे स्टॉक एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा है। स्टॉक में भी ब्रेकआउट हुआ नहीं है, हम लोगों को यहाँ पे वेट करना होगा। स्टॉक जब 5545 के लेवल के ऊपर निकलना स्टार्ट कर देगा उसके बाद जो है इस स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक मोमेंटम हुआ, स्टॉक ने मल्टीपल इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन जो है वो आपको आवरली टाइम फ्रेम पे भी किया है। हो सकता है स्टॉक में जो है इमीडिएटली ब्रेकआउट नहीं हो, स्टॉक यहाँ पे थोड़ा सा रिट्रेस बैक कर जाए, बट आपको वेट करना है, वॉच लिस्ट में लगा के वेट करना है। एक बार स्टॉक इस लेवल के ऊपर निकल जाएगा तो फिर एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। अगर स्टॉक यहाँ पे गैप अप के साथ ओपनिंग करता है और आपके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी, सपोज अगर यहाँ पे जस्ट एबव 5545 के लेवल के ऊपर अगर खुल रहा है, 5546, 5550, इन सभी लेवल्स पे अगर खुल रहा है तो आपके पास ऑप्शन होगा यहाँ पे ट्रेड को इनिशिएट करने का। लेकिन अगर यहाँ पे और ज़्यादा गैप अप 5600, 5625 इन सभी लेवल्स पे ओपन हो रहा है गैप अप के साथ। तो यहाँ पे बेटर है वेट कर लीजिए रिट्रेसमेंट का, क्योंकि अगर इन सभी लेवल्स पे ओपन होगा तो फिर जो है आपके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी रहेगा नहीं। इमीडिएटली जो है 5750 के लेवल पे स्टॉक के पास वापस से रेसिस्टेंस है। तो इन सभी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको ट्रेड को इनिशिएट करना है। ब्रेकआउट आया है, it doesn't mean कि स्टॉक जो है हमेशा लगातार ऊपर ही जाएगा, वहाँ पे कुछ टाइम भी ले सकता है। जैसे कि अगर यहाँ पे देखेंगे तो स्टॉक जो है काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है। वेट कीजिए ब्रेकआउट का, ब्रेकआउट के बाद इस स्टॉक में जो है एक अच्छा अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। थर्ड स्टॉक की बात करते हैं। थर्ड स्टॉक है ओलेक्ट्रा। ओलेक्ट्रा ग्रीनटेक इस स्टॉक में स्टॉक जो है काफ़ी अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है। क्यों अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है? स्टॉक जो है एक सपोर्ट लेवल से स्टॉक ने यहाँ पे बाउंस किया है। स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिल रहा था और गिरावट के बाद जो है स्टॉक यहाँ पे आपको बाउंस किया है। सपोर्ट लेवल से ऊपर की साइड से अगर देखेंगे तो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो चुका है। ट्रेंड लाइन के साथ साथ अगर यहाँ पे देखेंगे तो एक मल्टीपल इनसाइड कैंडल, इनफैक्ट अगर यहाँ पे देखेंगे तो एक मदर कैंडल के अंदर में सेवन ट्रेडिंग सेशन स्टॉक ने ट्रेड किया है और उसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है। इसी वजह से आज के सेशन में स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी देखने को मिला और यहाँ पे जो है मोमेंटम और कंटिन्यू हो सकता है। स्टॉक अगर थोड़ा भी रिट्रेस बैक करता है तो एक अच्छा एडिशन का अपॉर्चुनिटी जो है इस स्टॉक में बन सकता है। स्टॉक ऊपर की साइड में जो है 2250 के लेवल की साइड मोमेंटम कर सकता है। इनकेस अगर आप चाहते हैं जो लाइव मार्केट के दौरान आपको अपडेट्स मिले तो फिर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर Twitter हैंडल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे कि लाइव मार्केट में भी अपडेट होता रहता है। अगर कुछ भी अपडेट होता है तो फिर वहां पे आपको मिल जाएगा। तो टेलीग्राम और Twitter को आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट्स जो है मिलता रहेगा। और टेलीग्राम और Twitter का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए फोर्थ स्टॉक के ऊपर बात करते हैं। फोर्थ स्टॉक है एंजल वन। एंजल वन जो है हम लोगों ने अपने प्रीमियम ग्रुप में भी शेयर किया था। स्टॉक कल के सेशन में भी हम लोगों ने शेयर किया था। यहाँ पे इस स्टॉक को हम लोगों ने शेयर किया था 2747 के लेवल पे। स्टॉक जो है तकरीबन 250 पॉइंट का मोमेंटम कर चुका है। 2999 का स्टॉक ने आज हाई लगाया है। हम लोगों का पहला टारगेट 2900 का था, ऑलरेडी हो चुका है। सेकंड टारगेट 3050 का था, वो कल के सेशन में अचीव हो सकता है या फिर परसों के सेशन में भी जा सकता है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो स्टॉक में क्या हुआ, सबसे पहले अगर लॉजिक को समझना जरूरी है, इस स्टॉक में हुआ क्या। स्टॉक में लगातार जो है हम लोगों को 3900 के लेवल से गिरावट देखने को मिल रहा था। स्टॉक ने यहाँ पे ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट दिया। ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देने के बाद जो है स्टॉक ने यहाँ पे एक डोजी कैंडल का फॉर्मेशन किया। अगर हम लोग यहाँ पे आवरली चार्ट में देखेंगे तो यहाँ पे जो है स्टॉक जो है एक ओपनिंग इसके ऊपर हुआ, उसके बाद स्टॉक में गिरावट हुआ, बट ये गिरावट ज़्यादा हुआ नहीं, यानी कि बायर्स ने यहाँ पे मोमेंटम जो है गेन करना स्टार्ट कर दिया था। उसके बाद जो है हम लोगों को यहाँ पे एक अच्छा डे हाई का ब्रेकआउट देखने को मिला और उसके बाद अगर देखेंगे तो लगातार जो है स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिला। अब इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, यहाँ पे एक अच्छा तेजी हो चुका है, इमीडिएट बाइंग जो है यहाँ पे आपको नहीं करना चाहिए। यहाँ पे हम लोग वेट करेंगे, एक इनसाइड कैंडल फॉर्म हो सकता है, एक डोजी कैंडल फॉर्म हो सकता है, या अगर स्टॉक यहाँ पे एक से दो दिन कंसोलिडेट कर जाए उसके बाद अगर 3000 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट देता है तो वापस से इस स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम जो है हम लोगों को कैरिड आउट होता हुआ दिख सकता है। अगर यहाँ पे कल के सेशन में स्टॉक जहाँ से क्लोज हुआ है वहीं से ओपन होकर निकलना स्टार्ट कर देता है तो बेटर होगा वेट कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी जो है काफ़ी बड़ा मोमेंटम कर चुका है, तकरीबन जो है आपको 300 पॉइंट का मोमेंटम हो चुका है, तो एक अच्छा ऑलमोस्ट 10% अप हो चुका है। तो बेटर है रिट्रेसमेंट का वेट कीजिए, कंसोलिडेशन का वेट कीजिए, उसके बाद ही जो है आपको इस स्टॉक में एक अच्छा अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगा। और फर्दर अपडेट्स के लिए जो है आप लोग Telegram ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। और लास्ट स्टॉक की बात करेंगे, लास्ट स्टॉक है टीवीएस मोटर। टीवीएस मोटर जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है स्टॉक, लगातार जो है स्टॉक में तेजी देखने को मिल रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट हम लोगों को यहाँ पे 1200 के लेवल के ऊपर देखने को मिला था, वापस से कंसोलिडेशन किया, अगेन एक अच्छा ब्रेकआउट दिया और लगातार स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिल रहा है। अभी भी स्टॉक में जो है कोई भी हम लोगों को निगेटिव साइन देखने को नहीं मिल रहा है। स्टॉक में एक रिट्रेसमेंट जरूर हुआ, ऊपर के लेवल से अगर देखेंगे तो स्टॉक में जो है एक हम लोगों को रिट्रेसमेंट जरूर देखने को मिला, बट वापस से जो है स्टॉक नीचे के लेवल से बाउंस बैक करना स्टार्ट हो चुका है। स्टॉक जो है यहाँ पे सिक्स ट्रेडिंग सेशन एक रेंज में ट्रेड किया और अब फाइनली स्टॉक ने 2100 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट दे दिया है। तो इस स्टॉक में हम लोगों को फर्दर तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। स्टॉक जो है 2300 के लेवल की साइड मोमेंटम कर सकता है। तो आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।